हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Suraj Mandal है। आज मैं फिर से आप लोग के साथ एक नए वीडियो के साथ आप लोग के साथ आ गया हूँ। आज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ भारत की Nai Shiksha Nitti जो लागू हुई है, जिसे 2020 में पारित घोषित करना किया है, जिसे मतलब 2022 या 23 तक हमारे भारत के सभी राज्यों में घोषित कर दिया जाएगा। वो भारत की Nai Shiksha Nitti है क्या और ये किसको समझे कैसे, क्या है, इसके बारे में हमको जानकारी नहीं है। तो इसके लिए मैं आप लोग को आज की इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगा कि कैसे भारत की Nai Shiksha Nitti लोगों के अंदर एक बहुत बड़े बदलाव को लाएगी और ये Nai Shiksha Nitti बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है समझना और आगे के लिए भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो चलिए आज मैं आप लोग को समझाऊंगा। जैसे कि आप लोग को पता है कि सबसे पहले भारत की जो अभी हम लोग जो भारत में जो भी शिक्षा चल रही है वो उन्नीस सौ अड़सठ में एक बार बदलाव किया गया था उन्नीस सौ चौरासी तक, और फिर उन्नीस सौ चौरासी थोड़ा सा बदलाव हुआ है उन्नीस सौ बानवे में। उसके बाद भारत में कोई भी शिक्षा नीति में बहुत तरीके से बदलाव नहीं हुआ है। और आज अब इस बार का जो भारत की शिक्षा Nai Shiksha Nitti है ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है, और क्योंकि इसे इसके जो बनाना उसे बनाना गया उसे बनाया गया है कस्तूरी रंगन के अध्यक्ष में बनाया गया है, जो इसरो के इसरो के अध्यक्ष रह चुके थे, वैज्ञानिक रह चुके थे, उनकी निगरानी में इस शिक्षा नीति को तैयार किया गया है, इनकी अध्यक्षता में तैयार किया गया है और ये काफ़ी ज़्यादा प्रभावी शिक्षा नीति है। तो ये शिक्षा नीति है क्या और इसको समझें कैसे, इन सारी चीज़ों को मैं आप लोग को इस वीडियो में समझाऊंगा। और फिर ये आपको पता ही होगा कि इस नई शिक्षा नीति में हमारे जो पहले स्ट्रीम की व्यवस्था थी कि आपको टेंथ के बाद आर्ट साइंस लेना है, इसमें आप अब ये शिक्षा नीति नहीं रही है। आप लोग को हर मतलब हर एक चीज़ को आसानी से बताया जाएगा और ये ग्रेजुएशन और फिर पोस्ट ग्रेजुएशन और पीएचडी में क्या बदलाव आए हैं या फिर बच्चों के लेवल में क्या बदलाव आए हैं, इन सारे सवालों का जवाब मैं आप लोग को इस वीडियो में बहुत अच्छे ढंग से देना चाहता हूँ। तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए भारत की नई शिक्षा नीति के बारे में हम डिस्कशन करते हैं। चलिए आज मैं अब आप आप लोग को समझाता हूँ कि भारत की नई शिक्षा नीति क्या है और उसको कैसे समझें। देखिए आपको यहाँ पर सबसे पहले पहला में क्या था कि टेन प्लस टू था। पहले जो एजुकेशन सिस्टम था उसमें टेन प्लस टू था कि भारत मतलब कि राज्य सरकार आप पर बारह सालों तक निगरानी रखती थी, ठीक है। लेकिन अब जो नई शिक्षा नीति है इसमें से five three three plus four है, जिसको जोड़कर आप देखिएगा तो ये फिफ्टीन हो गया, मतलब कि आप अब राज्य सरकार आपके ऊपर पंद्रह सालों तक निगरानी रखेगी, ठीक है। तो इसमें आपको समझना बेसिकली क्या है कि सर ये five three three plus four क्या है या फिर इसको कैसे समझे, बेसिकली क्या है ये चीज़। तो देखिए आपको सबसे पहले इस फाइव के बारे में बता देता हूँ कि ये क्या है। तो देखिए यहाँ पर फाइव ईयर्स का ये फाउंडेशन कोर्स है, ये फाउंडेशन कहलाता है फर्स्ट में, जैसे जहाँ पर क्या है कि आपको आप बच्चों को मतलब कि आपको बच्चे के तीन साल की एज में उन्हें स्कूल भेज देना पड़ेगा, ठीक है। और उसमें क्या है कि आपको तीन सालों के दौरान मतलब कि उसमें से क्या है कि तीन सालों में उसको मतलब पाँच साल तक उसे स्कूल में रखा जाएगा, पाँच साल तक इस स्कूल प्रोग्राम में रखा जाएगा, जिसमें से वो तीन साल तक कोई उसके लिए कोई परीक्षा नहीं है, ना ही कोई इसी तरह का कोई एक्टिव, मतलब खाली खेलना है। उसका जो इंटरेस्ट है स्कूल में जाकर, जिसे स्कूल जाने से जो नफरत होती थी उसी को यहाँ पर ख़त्म किया गया है। और उसे बच्चे को जो मन करता है जैसे उसको आना है वैसे आइए, कोई मतलब मतलब वो कि इंटरेस्टिंग है, जैसे कि आंगनबाड़ी वगैरह में जाते थे उस तरह से आपको तीन सालों तक पढ़ाई करना है। इसमें किसी तरह कोई एग्जाम नहीं, किसी तरह कुछ नहीं होगा जब, हाँ, लेकिन इसमें क्लास प्रमोशन हो जाएगा। जैसे कि अगर आपका बच्चा मतलब प्री स्कूल में गया है तो आपका बच्चा वन मतलब जब पाँच साल के प्रोग्राम के अंदर टू क्लास से मतलब वन और टू क्लास उसी साथ बाहर निकल जाएगा। मतलब कि वन और टू क्लास में से बेसिकली कुछ नॉलेज दी जाएगी, लेकिन आपका जो ये तीन साल है उसमें से बच्चे को कुछ नहीं समझाया जाएगा। मतलब बेसिकली बस पढ़ाया जाता है, मतलब बस उसको जो इंटरेस्ट है खेलना कूदना, जैसे मन करता है रंगोली बनाना, या स्कूल में मतलब घर के जो एक्टिविटी है वैसे इन्वॉल्व किया जाएगा। टीचरों को भी इसमें आपको मतलब शिक्षित किया जाएगा, जो टीचर रहेंगे उसे शिक्षित किया जाएगा कि बच्चों के साथ कैसे पढ़ाएं, क्या बच्चों को इंटरेस्ट जगाएं, कैसे उनके साथ व्यवहार करें, इन सारी चीज़ों को मतलब सिखाया जाएगा। और किस तरह का गेम इन्वॉल्व करें, किस तरह से पेंटिंग वगैरह, जितने सारे फंक्शन है बच्चों पर विशेष ध्यान गया है Nai Shiksha Nitti के अंतर्गत, ठीक है। और यहाँ पर जो मतलब दो साल के अंतर्गत वन और टू क्लास जो आप आगे बढ़ेंगे, इसमें से एग्जाम नहीं देना है इस दो साल के अंतर्गत में भी, लेकिन यहाँ पर क्या है कि आपको कुछ बेसिक चीज़ें की जानकारी दी जाएगी और जिसमें आपको समझना पड़ेगा छोटी छोटी चीज़ें, मतलब बेसिकली वे में जो आपको समझना है बच्चे के लिए जो होता है उसमें आपको समझना पड़ेगा। तो फाउंडेशन को समझ में आया कि जिसमें बच्चे की एज मतलब तीन साल में उसे आंगनबाड़ी वगैरह भेजना है, जिसमें कोई तरह का एग्जाम नहीं होगा और इसमें बच्चा क्या है कि तीन साल तक केवल खेलेगा कूदेगा, उसे कोई एग्जाम उग्जाम सब्जेक्ट जैसे कुछ मतलब नहीं है। लेकिन हाँ, जैसे कि वो वो दो साल मतलब वन और टू क्लास जैसे ही उसको मतलब भेजा जाएगा, इसमें कोई एग्जाम नहीं होगा, लेकिन वन और टू क्लास जैसे आएगा उसको बेसिकली चीज़ें थोड़ा थोड़ा बहुत थोड़ा थोड़ा बहुत मतलब दिया जाएगा। उसके बाद आपका आ जाता है सेकेंड स्टेज। सेकेंड स्टेज में फ्रेंड्स, सेकेंड स्टेज में आता है प्रिपेरेटरी स्टेज। और इस प्रिपेरेटरी स्टेज में क्या है कि बच्चा आप मतलब ये तीन साल तक रहेगा। इस तीन साल वाले प्रोग्राम में क्या है अंतर सर, तो इसमें अंतर ये है कि सर इसमें बच्चों का विशेष रूप से एग्जाम शुरू हो जाएगा, मतलब कि इस स्टेज में बच्चों का एग्जाम शुरू हो जाएगा। जैसे कि वन और टू क्लास तो यहाँ पर बच्चों ने पास कर लिया है, तो यहाँ पर बच्चे किस क्लास में आ जाएंगे, थ्री फोर फाइव, ये तीस मतलब तीन साल के प्रोग्राम में कहाँ बच्चे जाएंगे, थ्री फोर फाइव क्लास में चले जाएंगे, ठीक है, जिसमें उन लोगों का एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा और प्लस में एक्टिविटी भी बहुत सारे कराए जाएंगे। और प्लस लैंग्वेज, लैंग्वेज मतलब कि यहाँ पर आपको विशेष रूप से दिया गया है कि आपको एक मदर लैंग्वेज, मदर लैंग्वेज कहने का मतलब कि आपको अपनी क्षेत्रीय लैंग्वेज को एक सीखना पड़ेगा। क्षेत्रीय लैंग्वेज कहने का मतलब कि जैसे कि आपका जो आज मतलब कि आपका जो जिस क्षेत्र में रहते हैं उस उस तरह का एक लैंग्वेज पे आप मतलब पढ़ाई कर सकते हैं। और एक नेशनल लैंग्वेज, नेशनल लैंग्वेज जैसे कि इंग्लिश वगैरह भी आप इंग्लिश में भी यहाँ पढ़ाई कर सकते हैं। लेकिन विशेष रूप से जो बड़े बड़े प्राइवेट स्कूल हैं उन्हें तो वो अपनी इंग्लिश लैंग्वेज को ही प्रेफर करेंगे। तो यहाँ पर किसी तरह का इशूज़ नहीं है कि आपको मतलब कि आ, मतलब ये आपको नहीं इंग्लिश नहीं पढ़ना है या आपको क्षेत्रीय लैंग्वेज को नहीं पढ़ना है, ऐसा कुछ नहीं। अगर बच्चा चाहे तो अपनी क्षेत्रीय लैंग्वेज को भी पढ़ सकता है और नेशनल लैंग्वेज को भी ले सकता है। तीसरी स्टेज आती है मिडिल स्टेज। तीसरा आता है मिडिल स्टेज, जिसमें आपको क्या है कि बच्चा फाइव तक तो यहाँ से तक चला जाएगा और फिर से हम लोग तीसरे प्रोग्राम में आ गए हैं। इस प्रोग्राम में क्या है कि बच्चे को क्लास बच्चा सिक्स सेवन एट तक पहुंच जाएगा। इस प्रोग्राम के अंदर बच्चे एट क्लास तक पहुंच जाएंगे और इस बार इन सारे बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट बहुत सारे बदलाव किए गए हैं जो काफ़ी ज़्यादा सराहनीय हैं और ये भारत सरकार की बहुत अच्छी नीति है जिसमें यहाँ पर बच्चों को मदद किया है आगे बढ़ने के लिए, कैसे करें इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो को देखिएगा ध्यान से। क्या है, सबसे पहले आपको एक मतलब कंप्यूटर कोडिंग वगैरह मतलब सिखाया जाएगा। जैसे कि जो हम लोग ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन के लेवल पर आकर सीखते थे, अब उन्हें क्लास सिक्स से ही बच्चों को थोड़ा थोड़ा मतलब कि कंप्यूटर का नॉलेज, कंप्यूटर कोडिंग वगैरह इन सारी चीज़ों पे थोड़ा थोड़ा बेसिकली चीज़ में दिया जाएगा। ये सब सब्जेक्ट जो आप लोग देख रहे हैं ये आपको पहले जो हम लोग जिस तरह पढ़ते थे Hindi, English, math, science, SST वगैरह, वो सारे ऐसा ही आपको नॉर्मली पढ़ना है, ठीक है। इसमें एक बड़ा बदलाव ये है कि आपको वोकेशनल कोर्स कर सकते हैं या टेक्निकल कोर्स कर सकते हैं। इसके लिए आपको अलग से कुछ करने की जरूरत नहीं, इसके लिए आपको मार्क्स मिलेंगे। मतलब वोकेशनल या टेक्निकल कोर्स क्या हुआ सर, किसी को जैसे कि पढ़ाई के साथ साथ मन करता है कि मैं इलेक्ट्रिक का काम भी सीखूं या फिर कोई चीज़ें बनती कैसे उसके बारे में सीखना चाहते हैं, तो उसके लिए भी स्कूल में प्रावधान टीचरों के साथ किया जाएगा ताकि बच्चे पढ़ाई के साथ साथ दूसरे कार्य में भी एक्टिविटी कर सके। जैसे कि किसी को माने कि हमको जानना है कि चेयर कैसे बनता है या फिर लाइट्स कैसे बनती है, पंखा कैसे बनता है, इन सारी चीज़ों को भी सीखना है, तो वो आप चाहो तो मतलब ये टेक्निकल एट क्लास मतलब सिक्स सेवन एट के बच्चों को ये सब चीज़ें सिखाया जाएगा और वो सीख सकते हैं। मतलब कि अब वो नहीं रहा कि आपको मतलब आप पढ़ाई छोड़ के कोई चीज़ करो, नहीं, पढ़ाई के साथ साथ आप कर सकते हो और इसके लिए आपको भारत सरकार मतलब नंबर भी मिलेगा स्कूल से, किसी तरह की परेशानी नहीं होगी, जो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। तो ये आपका यहाँ तक सिक्स सेवन एट तक का प्रोग्राम समझ में आया आ गया होगा। आगे का प्रोग्राम इसमें एक और है सर कि आपको एक इंडियन लैंग्वेज को सीखना पड़ेगा। इंडियन लैंग्वेज मतलब जैसे कि मैथिली भाषा और और भी जो भाषा है भारतीय भाषा को, उसको एक इंडियन लैंग्वेज को आपको समझना पड़ेगा। ये एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है इस Nai Shiksha Nitti जिसे हम लोगों को समझना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और I hope कि इस तरह का आपको समझ में आ गया होगा। अगला एक स्टेप बचा है फोर इयर्स का, इसको भी मैं आपको समझा देता हूँ। ये सेकेंडरी स्टेज मतलब फोर स्टेज में क्या होता है, अगर बच्चा मतलब नाइन मतलब एट क्लास तक निकल जाता है उस प्रोग्राम के अंतर्गत से, तब क्या होता है आगे देखिए। तो बच्चा उस five plus three Five plus three plus three four के प्रोग्राम में हम लोग यहाँ पर पहुँचे, ठीक है। ये फोर ईयर में क्या होगा, तो देखो देखिए इस फिर इस इसमें क्या हो जाएगा, फोर ईयर के अंदर बच्चा क्लास नाइन टेन इलेवन और ट्वेल्थ में पहुंच जाएगा, ठीक है। इस कंडीशन में बच्चा कहाँ पहुंच जाएगा, ट्वेल्थ क्लास तक करेगा ये फोर्थ स्टेज में, ठीक है। और ये इसका सेकेंडरी स्टेज कहलाता है। और इसमें क्या है कि बच्चे को मुख्य रूप से एक विदेश फॉरेन लैंग्वेज सीखने का मौका मिलेगा। फॉरेन लैंग्वेज मतलब कि चाइनीज़, फ्रेंच, जर्मन, इंग्लिश, ये किसी में एक भाषा आपको आना चाहिए, मतलब ये सिखाया जाएगा मुख्य रूप से, ठीक है। और अगला, इसमें आपको स्ट्रीम की व्यवस्था नहीं रही है। स्ट्रीम की व्यवस्था कहने का मतलब कि जैसे कि पहले होता था कि आपको टेंथ के बाद आपको तीन स्ट्रीम में एक लेना है, या तो आपको मतलब आपको या तो आई ए आई ए करना है, या तो फिर I S C करना है, या तो फिर आई कॉम करना है। ये हम लोग टेंथ के बाद करते थे, लेकिन अब ये व्यवस्था खत्म कर दी गई। अब कोई किसी तरह की ये स्ट्रीम व्यवस्था नहीं रही है। अब मल्टीपल सब्जेक्ट, मल्टीपल सब्जेक्ट कहने का मतलब ये कि अगर आपको नाइन्थ से ही मन करता है कि आपको मतलब मैथ में लेना है, मैथ पढ़ना है, फिजिक्स पढ़ना है, और जो भी है मतलब हिंदी पढ़ने का मन करता है, आपको जिस हिसाब से आपको अच्छा लगे उस हिसाब से आप मल्टीपल सब्जेक्ट को पढ़ सकते हो। मतलब बहुत अच्छे हिसाब से मल्टीपल सब्जेक्ट को आसानी से पढ़ सकते हो, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं, मतलब कोई तरह का अब बाउंडेशन नहीं रहा कि आपको आईएससी करना पड़ेगा, आईए करना पड़ेगा या फिर आईकॉम करना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है। आपको जो मन करे उस हिसाब से आपको जो मतलब कि अगर आपको मन किया कि हाँ नहीं चलो हम फिजिक्स मतलब कि ये आर्ट से ज्योग्राफी पढ़ लेंगे, हिस्ट्री पढ़ लेंगे, चलो साइंस से हम फिजिक्स पढ़ लेते हैं, केमिस्ट्री पढ़ लेते हैं, आई मतलब आईकॉम से मतलब कि कॉमर्स से हम चाहें तो अकाउंटिंग पढ़ सकते हैं। अब मतलब बाउंडेशन नहीं है कि सर आपको इसी सब मतलब आप अगर आप आई आई सी कर रहे हैं तो आपको खाली साइंस पढ़ना का अधिकार है, ऐसा कुछ नहीं। अब आर्ट्स वाले भी मतलब आर्ट्स वगैरह रहेगा ही नहीं, मतलब कि आप जो मन करता है वो सब्जेक्ट पढ़िए, ठीक है। और इस पे बच्चों का आप क्रिटिकल थिंकिंग पर ध्यान दिया जाएगा। क्रिटिकल थिंकिंग मतलब कि आपको उसको विचार विमर्श और मतलब सोचने समझने की क्षमता पे ध्यान ज़्यादा दिया जाएगा। अब सरट्टा मारने वाला काम नहीं होगा, मतलब कि अब एक्टिविटी वो समझाया जाएगा हर एक चीज़ें को। और सबसे बड़ा बदलाव है कि अब सेमेस्टर वाइज परीक्षा होगा। इधर जो नाइन टेन ट्वेल्व के बच्चे रहेंगे उनको एग्जाम जो है सेमेस्टर वाइज होगा। जैसे कि हम लोग पहले अभी देते हैं ना ग्रेजुएशन में आकर देते थे, उस तरह सब सेमेस्टर वाइज परीक्षा होगा नाइन से ट्वेल्व तक के बच्चों का, ठीक है। तो आई हो मतलब यहाँ तक आपको समझ में आ गया five five plus three three क्या है ये आपको समझ में आ, आ गया होगा। Five plus three plus three plus four क्या है समझ में आ गया होगा। यहाँ पर पाँच साल बच्चों को प्राइमरी स्कूल में जहाँ पर कोई एग्जाम वगैरह नहीं देना, उसके बाद यहाँ पर बच्चे इस तीन साल के प्रोग्राम में आते हैं जहाँ पर बच्चों को मतलब थ्री फोर फाइव इसमें पढ़ना है, फिर यहाँ पर फाइव सिक्स सेवन एट पढ़ना है, फिर यहाँ पर इसमें नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व ये स्टेज पे पढ़ना है। फिर ये क्या क्या पढ़ना है आपको यहाँ पर आसानी से समझ में आ गया होगा। अब आगे बच अब जब यहाँ पर ट्वेल्थ कंप्लीट हो जाता है तो अब अगला हम लोग स्टेज पढ़ते हैं कि ग्रेजुएशन पढ़ते हैं। तो ग्रेजुएशन में क्या चेंजिंग हुआ है, तो ग्रेजुएशन में मुख्य रूप से चेंजिंग ये हुआ है सर कि ग्रेजुएशन अब मतलब जो कंप्लीट ग्रेजुएशन है वो आप फोर इयर्स का कर दिया गया, ठीक है। और यहाँ पर क्या है कि सबसे बड़ी अच्छी चीज़ ये हुआ ना सर कि अगर आप एक साल भी ग्रेजुएशन करते हैं ना तो आपको अलग से सर्टिफिकेट मिलेगा। अगर आप टू ईयर ही पढ़ते हैं कंप्लीट करते हैं ना, टू मतलब दो ही साल पढ़ पाते हैं, कुछ दिक्कत है या फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो जाता है या अपने कुछ भी कारण से, मतलब अगर आप छोड़ देते हैं तो आपको, अगर आप दो ही साल पढ़े तो दो ही साल का लिए सर्टिफिकेट मिल जाएगा। और सबसे अच्छी चीज़ ये है कि इसमें आपको री एंट्री की व्यवस्था दिया गया है। मतलब कि री एंट्री कहने का मतलब जैसे कि आपने दो साल पढ़ा और छोड़ दिया, मतलब कि आपको कुछ दिक्कत हुआ जिस कारण से आप छोड़ दिए, आपको कुछ प्रॉब्लम हो गया, आप नहीं पढ़ पाए, तो आपको मन किया कि चलो चार साल के बाद, मतलब कि आप दो साल पढ़े हैं उसके बाद फिर आपका मन किया कि चलो इसको कंप्लीट करते हैं, तो आपके पास जो टू ईयर का डिप्लोमा का मतलब सर्टिफिकेट रहेगा उसके जरिए आप आगे थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर के लिए अप्लाई कर सकते हैं या मतलब री एंट्री कर सकते हैं। आप जहाँ पढ़ें आपको दोबारा नहीं पढ़ना होगा। फिर आप आपको नए मतलब आप जैसे अगर एक, एक ही साल पढ़ के छोड़ दिए तो आप एक ही साल पढ़ के छोड़ दिए तो आपको आपको जब ये सर्टिफिकेट रहेगा इसके पास तो आपको मतलब सेकेंड ईयर के लिए आपको एडमिशन मिल जाएगा, टेंशन नहीं है। आपको जब मन करे मतलब कि जितने साल के लिए मन करे उतना के लिए आप पढ़ के छोड़ सकते हैं, या तो फिर कुछ दिक्कत है तो यहाँ नहीं तो आप पूरा पढ़िए, कोई दिक्कत ही नहीं है। उसके बाद आपसे सबसे अच्छी व्यवस्था है, अगर पूछेंगे सर ग्रेजुएशन कंप्लीट कब हुआ है, या तो फिर अगर हमको यूपीएससी के लिए तैयारी करना है, जेपीएससी के लिए तैयारी करना है जो ग्रेजुएशन लेवल पर करती है, तो या किसी तरह का जॉब वैकेंसी है तो उसमें कहाँ कब हमको ग्रेजुएशन लेवल का, तो कब हम जानेंगे कि वो मतलब ग्रेजुएशन लेवल तक पहुँच गया। तो इसके लिए सबसे बड़ी व्यवस्था ये है कि जब आप तीन साल तक कंप्लीट कर लेते हो, तीन साल तक आपको डिग्री का सर्टिफिकेट मिल जाएगा, ठीक है। डिग्री मतलब क्या, आपका ग्रेजुएशन का डिग्री का सर्टिफिकेट मिल जाएगा। ये आप कहीं भी यूपीएससी वगैरह का एग्जाम अगर तैयारी करते हैं तो उसमें आपको ये मिल देने को मिल जाएगा, ये दिक्कत नहीं रही है कि आप नहीं करते। और, और ये कंप्लीट जो है आपको अगर चार साल तक कंप्लीट करते हैं तो आपको रिसर्च का मतलब कि ग्रेजुएशन रिसर्च का सर्टिफिकेट मिलता है, जो आपको काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा। अब पीजी वालों के लिए बात करते हैं कि पीजी वालों का क्या व्यवस्था रहा। तो पीजी वालों का व्यवस्था रहा कि सर जो तीन साल तक पढ़ेंगे, जो तीन साल तक पढ़ेंगे उसे, उसे पीजी दो साल करने के लिए लगेगा, और अगर वो चार साल पूरा पढ़ते तो उन्हें पीजी करने के लिए मात्र एक साल लगेगा। ये चीज़ बहुत ही अच्छा हुआ क्योंकि जो बच्चे मतलब आप मतलब ज़्यादा चेंजिंग नहीं है इधर, क्योंकि आप जो ग्रेजुएशन करने में चार साल मतलब तीन साल लगता था और दो साल पीजी करने में पाँच साल टोटल लगता था, तो वही तो पाँच साल यहाँ भी है सर। अगर आप चार साल ग्रेजुएशन करते हैं तो आपको पीजी करने में एक साल लगता है, अगर आप ग्रेजुएशन करने में तीन साल लगाते हैं तो आपको पीजी करने में दो साल लगता है। कोई ज़्यादा बदलाव नहीं हुआ है, ठीक है। इधर मतलब हायर एजुकेशन में इधर कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं हुआ। और एक और सबसे बड़ा बदलाव ये हुआ है सर कि एमफिल की डिग्री को रद्द कर दिया गया है, मतलब कि अब एमफिल की डिग्री नहीं रहेगी, किसी तरह का एमफिल की डिग्री अब नहीं प्राप्त होगी, ठीक है। और सबसे और यहाँ पर और सबसे ज़्यादा और मतलब पीएचडी के लिए, पीएचडी के लिए बोला जाए तो पीएचडी में पीएचडी के लिए वही जो चार साल का समय जितना समय लगता था पीजी मतलब पीएचडी करने में, उसी हिसाब से आपको पीएचडी करने का मतलब वही जो पुराना ही सिस्टम है, इसमें कोई चेंज नहीं है। ऊपर के एजुकेशन में ज़्यादा सिस्टम चेंज नहीं किया गया है, ठीक है। और बाकी जो नीचे इधर जो बेसिक क्लास है उसमें बहुत ज़्यादा बदलाव किया गया है, बाकी इधर कोई ज़्यादा चेंजिंग नहीं है। शायद ग्रेजुएशन वाला आपको समझ में आ गया होगा।
ठीक है, आज की वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। अगर आपको किसी तरह का कमेंट मतलब सुझाव हो या कमेंट हो या आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और मेरे इस भाई का मेहनत को आप देख मतलब प्यार दें, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो दिल की गहराइयों से धन्यवाद, और चैनल पे आने के लिए लाख लाख शुक्रिया। और इस वीडियो को सभी लोगों के साथ फैलाइए, क्योंकि बहुत लोगों को ये नई शिक्षा नीति समझ में नहीं आती। जिनको समझ में नहीं आ रही है, मैंने बच्चे तरीके से आपको समझाया है बोर्ड पे लिख के, तो शायद आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको समझ में आ गई है तो आप, आप अपने परिवारजनों के साथ, सभी के साथ इस वीडियो को देखें, शेयर करें, ताकि उन्हें भी भारत की नई शिक्षा नीति को समझ में आए। तो वीडियो को देखने के लिए दिल की गहराइयों से धन्यवाद, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें।